नमस्कार, स्वयं प्रभा के किशोर मंच चैनल के लाइव प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आज का परिचर्चा का विषय है राष्ट्रीय आविष्कार सप्ताह और इस परिचर्चा में NCERT के विज्ञान और गणित शिक्षा विभाग से हम तीन लोग हैं। मेरे साथ है प्रोफेसर Alka मेहरोत्रा जो रसायन विद्या के प्रोफेसर हैं और मेरे साथ है डॉक्टर ए के श्रीवास्तव जो असिस्टेंट प्रोफेसर है फिजिक्स के और मैं Rejaul करीम, मेरा विषय कंप्यूटर साइंस है। आ, अब मैं Dr. Ashish Srivastava जी से आ, रिक्वेस्ट करूंगा कि हमारे दर्शकों को इस राष्ट्रीय अविष्कार सप्ताह के बारे में बताएं।
धन्यवाद Dr. Rejaul. मैं राष्ट्रीय अविष्कार सप्ताह की जो बात हो रही है, राष्ट्रीय अविष्कार सप्ताह 2018 NCERT MHRD के ministry of human resource development के मार्गदर्शन में एक पूरा एक कार्यक्रम बनाया गया है और उसके लिए कुछ गाइडलाइंस बनाई गई हैं कि कैसे इस सप्ताह को हम मनाएंगे। इसके लिए एक वीक भी डिसाइड किया गया है, 29 अक्टूबर 2018 से लेकर के 2 नवंबर 2018 तक। मैं इसके बैकग्राउंड में पहले कुछ चीज़ें बताना चाहूँगा। जैसे आप फ्लैश अभी देख रहे हैं कि राष्ट्रीय अविष्कार सप्ताह का डेट मैं चाहूँगा फिर से फ्लैश करें, 29 अक्टूबर टू 2 नवंबर 2018। राष्ट्रीय अविष्कार सप्ताह एक बड़े अम्ब्रेला प्रोग्राम जो कि राष्ट्रीय अविष्कार अभियान है उसका एक हिस्सा है। राष्ट्रीय अविष्कार अभियान जैसा कि आपको मालूम होगा 2015 में लॉन्च किया गया। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम साहब ने इसको लॉन्च किया और इसी कारण से हमने ये डिसाइड किया, NCERT के स्तर पे ये कहा गया कि क्यों ना हम इस सप्ताह को उनकी बर्थ एनिवर्सरी के मंथ में मनाएं। उनकी बर्थ एनिवर्सरी अक्टूबर के महीने में होती है, इसलिए ये डिसाइड किया गया कि हम अक्टूबर का ही माह का अंतिम हफ्ता इस बात के लिए चुने कि देश भर के हर ब्लॉक से एक-एक विद्यालय इस गतिविधि में हिस्सा ले। चूंकि ये एक बड़े अम्ब्रेला प्रोग्राम जो मैंने कहा कि राष्ट्रीय अविष्कार अभियान है, जैसा कि आप अभी सामने देख पाएंगे, राष्ट्रीय अविष्कार अभियान इसका एक हिस्सा है। राष्ट्रीय अविष्कार अभियान को लॉन्च करने के पीछे मिनिस्ट्री का जो, जो ऑब्जेक्टिव्स थे वो मैं चाहूंगा कि यहां पे फ्लैश किए जाएं ताकि हमारे दर्शक इसको देख पाएं।
कुछ जो ऑब्जेक्टिव्स इसके बताए गए कि किन उद्देश्यों के साथ ये शुरू किया गया। To enable children to become motivated and engaged in science, mathematics and technology, जिसको शॉर्ट में हम एसएमटी कह रहे हैं, through observation, experimentation, inference drawing, model building, rational reasoning, testability etcetera. यानी बच्चों को हमें प्रोत्साहित करना है साइंस, विज्ञान, गणित और तकनीकी प्रौद्योगिकी की ओर। ऑब्जर्वेशन, ऑब्जर्वेशन स्किल्स उनकी बढ़ानी है। उनको हम एक्सपेरिमेंटेशन, प्रयोगों पर हम चाहते हैं कि प्रयोग करके देखें, इन्फ्रेंस निकालें अपने प्रयोगों के आधार पर, कुछ इन्फ्रेंस ड्रा करें, तर्क दें अपने जो भी उनके हैं उसके तर्क दें। साथ ही साथ to create curiosity, excitement and exploration among school children in science, mathematics and technology. यानी बच्चों में एक उत्सुकता, एक उत्सुकता, एक जिज्ञासा का भाव जनरेट करने की इस अभियान के तहत हम आ, कोशिश कर रहे हैं। ये जैसा कि आविष्कार अभियान है, नवोन्मेष की बात हो रही है, आविष्कार की बात हो रही है, नए इन्वेंशंस की बात हो रही है, तो हम चाहते हैं कि बच्चा विज्ञान और गणित में केवल वो पुरानी बातें ही पढ़ करके और रट करके और परीक्षाओं में उसका उत्तर दे करके ही न रह जाए, बल्कि कुछ नया सोचे। और इसके लिए हमें अपने पूरे ढांचे में कहीं ना कहीं बदलाव लाना होगा और इसी के क्रम में ये राष्ट्रीय आविष्कार अभियान को लॉन्च किया गया था। इसके कुछ और बिंदु जैसे हैं ऑब्जेक्टिव्स के, to create a culture of thinking, सोचने के, बच्चे को सोचना बहुत जरूरी है। अगर विज्ञान का वो छात्र है तो बिना सोचे काम नहीं चलेगा। कोई चीज क्यों हो रही है, कैसे हो रही है, इन सवालों को जब तक वो अपने मन में लाता नहीं है तब तक बात नहीं बनती है। Inventing, tinkering and doing to promote inquiry based learning. जब तक वो प्रश्न नहीं पूछेगा, जब तक बच्चे के मन में प्रश्न नहीं आएंगे, तब तक हमारी विज्ञान की शिक्षा अधूरी है। इन सारी चीजों के लिए हमें इसको मिशन मोड में लाना पड़ा और गवर्नमेंट का ये इनिशिएटिव बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है कि राष्ट्रीय आविष्कार अभियान के रूप में एक मिशन हमने स्टार्ट किया 2015 से और ये हमारा तीसरा साल आ गया। पिछले साल भी NCERT ने स्कूली शिक्षा के ऊपर कुछ एक गाइडलाइन डेवलप की थी जो सारे स्टेट्स के साथ और सारे स्टेक होल्डर्स के साथ शेयर की गई कि हम कैसे बच्चों में नवोन्मेष को, आविष्कारों को कैसे बढ़ावा दे सकते हैं। To encourage and nurture schools to be incubators of innovation. हमें यहां पर देखना है कि अब स्कूल, स्कूलों का भी स्वरूप बदलने की जरूरत है। स्कूलों में केवल वो शिक्षा नहीं होगी जो हम क्लास में शिक्षक आएगा, कुछ चीजें बताएगा और बच्चे उसे कॉपी में नोट करके चले जाएंगे।
स्कूलों को एक ऐसा माहौल देने की जरूरत है जहां पर कि बच्चा नवोन्मेषी हो, कुछ नया करने के लिए प्रेरित हो। इन सारे उद्देश्यों के, इन बड़े बड़े उद्देश्यों के साथ इस बड़े कार्यक्रम का शुभारंभ हुआ था और इसमें पूरे देश की विभिन्न एजेंसियां लगी हुई। ये बहुत बड़ा प्रोग्राम है। एनसीईआरटी स्कूली एजुकेशन के ऊपर काम करता है। तो जो ये कक्षा छः क्लास वन टू क्लास ट्वेल्व तक के बच्चे हैं उसके लिए हम बात करते हैं। तो इसी क्रम में पिछले वर्ष हमने एक साइंस बॉक्स की भी बात की थी कि पूरे देश के प्रत्येक बच्चे को यदि उसके हाथ में एक विज्ञान पिटारा या खोजबीन पिटारा जिसको नाम दिया गया था, उसमें साइंस एक्टिविटीज करने के लिए छोटी छोटी कुछ चीजें हैं, लेंस है, मैग्नेट है और और भी छोटी कई चीजें हैं, जिससे बच्चा कम से कम उसकी ओर प्रेरित हो, विज्ञान की ओर प्रेरित हो, प्रयोगों को करना चाहे, करके देखे। जब तक करके देखेगा नहीं तब तक उसे विज्ञान की शिक्षा अधूरी है। हमारी जितने भी नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क्स हैं, हमारे जितने भी कमीशन शिक्षा से जुड़े हुए बने हैं, सबका ये कहना है कि हमारे स्कूली शिक्षा को जब तक बाहरी वातावरण से नहीं जोड़ा जाएगा तब तक वो शिक्षा सही मायने में शिक्षा नहीं होगी। इसलिए जरूरी है कि हमारे आसपास के परिवेश से उसको जोड़ा जाए, शिक्षा को हमारे आसपास के परिवेश से जोड़ा जाए। उसी क्रम में हमने ये राष्ट्रीय आविष्कार सप्ताह 2018 मनाने का आ, ये दिया है, प्रपोजल दिया है, मिनिस्ट्री की ओर से अप्रूव्ड है। और हमने एक मीटिंग भी की है इसके संदर्भ में सारे स्टेट कोऑर्डिनेटर्स के साथ, जिसमें हमने उनसे डिस्कस किया कि कैसे इसको हम रोल आउट करेंगे। वो मीटिंग हो चुकी है और इसमें जैसा कि मैंने बताया कि देश के हर एक ब्लॉक से एक एक स्कूल चुना जाएगा। ये स्कूल किस प्रकार चुने जाएंगे इसके विषय में चर्चा स्टेट कोऑर्डिनेटर्स के साथ हो चुकी है। स्टेट कोऑर्डिनेटर्स अपने अपने स्टेट में हर एक ब्लॉक से एक एक ऐसा स्कूल चुनेंगे जिसमें हायर सेकेंडरी क्लासेस हों, जहां पर लेबोरेटरी हो, फंक्शनल लेबोरेटरी हो, जहां पर आ, कुछ हम प्रयोग इस बार जो बता रहे हैं उनको करने की सुविधा हो। उसके लिए कुछ छोटा सा एक ग्रांट भी रखा गया है ताकि उसके लिए जो आवश्यक सामग्री हो अगर विद्यालय में उपलब्ध नहीं है तो उसको खरीदी भी जा सके। एक छोटा सा उसके लिए ग्रांट रखा गया है। तो वो खैर वो स्टेट का एस्पेक्ट है, स्टेट उसको देख रहा है और स्टेट उसको मॉनिटर कर रहा है। हमारा उद्देश्य यहाँ पर राष्ट्रीय आविष्कार सप्ताह की गाइडलाइंस के बारे में बात करना है कि कैसे मनाना है, क्या करना है। तो इस बार निश्चित तौर पर ये हमारा ये पहला पहली प्रयास है। इस, इस बार हम पहली बार लेकर के जा रहे हैं इस चीज को और उम्मीद करेंगे ये बहुत सफल होने वाला है। सारे बच्चे एक साथ पूरे देश के बच्चे किसी एक पर्टिकुलर वीक में ही ढेर सारे एक्टिविटीज जो हम बता रहे हैं उसमें सारे इन्वॉल्व होंगे। हाँ, इसमें कंडीशन हमने दी है कि इसमें बच्चे जो इन्वॉल्व होंगे क्लास नाइन्थ से लेकर के ट्वेल्थ तक के बच्चों को इन्वॉल्व किया गया है, क्योंकि जो भी यहाँ पर हम प्रयोग कराने वाले हैं या जो भी हमारे सजेस्टेड एक्सपेरिमेंट्स हैं वो सारे एक्सपेरिमेंट्स उन्हीं की कक्षाओं से लिमिटेड हैं। मुझे मैं इसमें बहुत ज़्यादा नहीं बताऊंगा, मैं थोड़ा सा और एक बात और जोड़ दूं कि इस बार जो हमने विषय चुना है टेस्टिंग ऑफ वाटर है। वाटर की कुछ टेस्टिंग करेंगे और वाटर चुना हमने क्यों? दैनिक जीवन के लिए हमें मालूम है जल एक परम आवश्यक चीज है और उसके बिना काम नहीं चल सकता है। तो हम उसकी टेस्टिंग की बात कर रहे हैं ताकि बच्चे में एक इंक्वायरी की भावना भी डेवलप हो, एक एक्सपेरिमेंट एक्टिविटी करने का भी हो कि हाँ हम एक्टिविटी कर सकते हैं और वो उसको करने के साथ कुछ रिजल्ट्स भी निकाल सकेगा। मैं चाहूंगा कि हमारे साथ प्रोफेसर अलका मेहरोत्रा जी हैं। मैडम से चाहूंगा कि वो टेस्टिंग ऑफ वाटर के बारे में अगर और जानकारी दें हमारे दर्शकों को कि कैसे और क्या एक्टिविटीज परफॉर्म करनी है। जी मैडम।
धन्यवाद श्रीवास्तव जी। जैसा कि सभी लोग जानते हैं कि शुद्ध जल हमारे पीने के लिए, कपड़े धोने के लिए, खाना बनाने के लिए, सब चीज़ों के लिए इस्तेमाल होता है और ज़रूरत भी है हमारी। तो बच्चों के लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है कि हम इस जल हमारा कितना शुद्ध है या कितना प्रयोग करने लायक है, और उसको जानने के लिए बच्चों को हम थोड़ा सा, इस समय खास चीज़ ये है कि हम ये तो नहीं बता सकते पूर्णतः कि जल पूरी तरह शुद्ध है और सब कार्यों के लिए शुद्ध है, लेकिन कुछ परीक्षण जरूर बता सकते हैं इस सप्ताह, इस साल कम से कम सप्ताह मनाने के लिए, जिससे कि बच्चों की क्यूरियोसिटी, बच्चों का ध्यान इस तरफ जाए कि हम जो पानी का उपयोग कर रहे हैं वो कितना शुद्ध है हमारे लिए, या कितना हम प्रयोग जो कर रहे हैं वो कर सकते हैं उसका प्रयोग, और कुछ वो उनकी क्यूरियोसिटी आगे भी बने, बढ़ेगी। हालांकि हम सिर्फ तीन परीक्षण इसमें बताएंगे, जबकि जल के लिए बहुत सारे, शुद्धता के लिए बहुत सारे परीक्षण चाहिए, और ये निर्धारित करने के लिए कि वो पीने लायक है कि नहीं बहुत सारी चीज चाहिए, जैसे कि हमें चाहिए कि बैक्टीरिया है कि नहीं उसके अंदर, गंदगी है कि नहीं है उसके अंदर, और भी बहुत सारे। हम यहाँ सिर्फ तीन परीक्षण देंगे। एक तो हम ये बताना चाहे, जानना चाहेंगे, या हम ये बच्चों से चाहेंगे कि वो जानने की कोशिश करें कि उनका जो, उन्हें जो जल वो इस्तेमाल कर रहे हैं, उपयोग में ला रहे हैं, या आसपास के लोग उनके गांव के या शहर के इस्तेमाल कर रहे हैं, वो कितना शुद्ध, कितना साबुन के साथ झाग दे सकता है कि नहीं दे सकता है, यानी फोमिंग कैपेसिटी ऑफ वाटर, ये पता लगाने की कोशिश करें। दूसरा हम ये बता चाहेंगे कि बच्चे ये जानने की कोशिश करें कि उसका पीएच कितना है। सबने जाना होगा, जानते हैं कि वर्षा के जल के बारे में आजकल बहुत सारी न्यूज़ मिलती है कि अम्लीय वाटर हो, जल होता चला जा रहा है। अम्लीय जल कैसे हो, कितना है, ये जानने के लिए क्या हम जो इस्तेमाल कर रहे हैं जल वो अम्लीय है कि नहीं है, इस सबको जानने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हम पीएच उसकी चेक करें। पीएच के बारे में जानें तो एक प्रयोग हमारा पीएच के ऊपर होगा। दूसरी, तीसरा जो प्रयोग होगा हमारा उसकी कम संपूर्ण क्षारकता जानने के लिए होगा, यानी टोटल एल्कलिनिटी। आप जानते हैं कि जब पानी परकोलेट करके यानी जमीन के धरती के अंदर जाता है, मिट्टी में से होता हुआ पास होता हुआ, तो वो उसके कुछ चीजें घुलता हुआ लेके जाता है और जो नीचे की सतह पे पानी, जो धरती के नीचे का पानी है यानी अंडरग्राउंड वाटर है, वो एल्कलाइन हो जाता है। तो उसका ये हम जानना चाहते हैं कि कितना एल्कलाइन हो गया। कभी-कभी आप हैंडपंप का इस्तेमाल करते होंगे, कुएं से पानी लेते होंगे, तो वो अंडरग्राउंड वाटर होता है। तो टोटल एल्कलिनिटी हम पानी की जानना चाहेंगे, कितनी उसकी क्षारकता है। तो इन तीन चीजों को हम जानना चाहेंगे। ये तीन प्रयोग आप अगर करें सप्ताह में तो आप अपने आसपास के बारे में बहुत कुछ जान पाएंगे कि जो पानी इस्तेमाल हो रहा है, जो जल इस्तेमाल हो रहा है, वो कैसा है। अब इसके लिए सबसे पहली चीज तो ये है कि हमें जल इकट्ठा करके लेके आना है। जल हम कैसे इकट्ठा करें, तो इसके लिए हम हमारा ये सजेशन है कि जब कभी जहां अगर मान लीजिए आप नल, नदी से ला रहे हैं या कुएं से ला रहे हैं या आप तालाब से लेकर आ रहे हैं, तो ऐसे पानी को इकट्ठा करने के लिए या सैंपल का चेक करने के लिए आप किसी बड़े के साथ जाएं जिससे कि कोई दुर्घटना नहीं हो। और जो भी बच्चे इस प्रयोग पे करना चाह रहे हैं वो उस, उस प्रयोग को करने के लिए जल शीशे के अगर बोतल में लाएं तो बहुत अच्छा होगा और ढक्कन से बंद करके लेके आए उसको। अगर टैप वाटर जो इस्तेमाल करना है, टैप वाटर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो थोड़ी देर एक दो मिनट एक उसको पानी को चलने दें नल के, और फिर उसके बाद उसको पानी को बोतल में इकट्ठा करें और प्रयोगशाला में लाएं। बहुत देर रखने के बाद इस्तेमाल ना करें। प्रयोग करने के लिए जैसे ही लाते हैं लैब में तो एक आध दिन के अंदर उसका, क्योंकि सप्ताह है आपके लिए पूरा कार्य करने के लिए, तो पूरे सप्ताह में आप कभी भी उसका टेस्ट कर लें, जितनी जल्दी हो सके उतना टेस्ट करें। दूसरी चीज जो मैं बताना चाहूंगी कि आप इसको लैब, अपनी लैब में टेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि बच्चों के ये पाठ्यक्रम से लिए गए हैं जो उनके पाठ्यक्रम में है, तो अगर वो इसका इस्तेमाल करेंगे तो पाठ्यक्रम के बारे में भी कुछ और जानेंगे, ज़्यादा जानेंगे। इसलिए अच्छा होगा कि वो अपने पाठ्यक्रम के इन प्रयोगों को अपनी प्रयोगशाला में जहाँ तक हो सके कर सकें। और स्कूल के अगर सभी बच्चे, जो भी स्कूल चुना जाता है उस स्कूल के सभी बच्चे अगर इस प्रयोग को करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। जो प्रयोग हमने फोमिंग कैपेसिटी पे बताया है और जो प्रयोग हमने पीएच की चेकिंग के लिए बताया है, चेक करने के लिए बताया है, वो दोनों प्रयोग हमने ये सोचकर दिए हैं कि बच्चे दसवीं, नौवीं, दसवीं क्लास के बच्चे इनको कर सकेंगे। जो टोटल एल्कलिनिटी का टेस्ट है, यानी संपूर्ण क्षारकता का जो टेस्ट है, परीक्षण है, उसको बारहवीं क्लास के और ग्यारहवीं क्लास के बच्चे आसानी से कर सकते हैं, इसलिए उनके लिए चुना गया है। लेकिन अगर दसवीं और नौवीं क्लास के बच्चे तीनों टेस्ट करना चाहते हैं तो तीनों कर सकते हैं। हम चाहेंगे कि नौवीं जो तीनों परीक्षण है, बारहवीं और ग्यारहवीं क्लास के बच्चे तो तीनों परीक्षण करें, और ग्यारहवीं, नौवीं और दसवीं क्लास के कम से कम पहले दो यानी फोमिंग कैपेसिटी और पीएच का टेस्ट तो अवश्य करें। दूसरी चीज हम, तीसरी चीज जो मैं आपको बताना चाहूंगी या मैं आपसे अपेक्षा हमारी है यहाँ NCERT की, वो अपेक्षा ये है कि आप जो भी टेस्ट कर रहे हैं सैंपल का, आप उसको किसी चीज के संदर्भ में देखेंगे तो आसुत जल का टेस्ट, यानी आसुत जल, डिस्टिल्ड वाटर जिसे हम बोलते हैं इंग्लिश में, उसका उस परीक्षण, उसको भी परीक्षण करेंगे। पहले वो सभी के लिए अनिवार्य होना चाहिए, वो सभी बच्चे करेंगे। पहले आसुत जल का टेस्ट करिए, क्योंकि आसुत जल के अंदर बहुत कम आयंस होते हैं, इसलिए उसके सापेक्ष हम देखेंगे बाकी जो आपने स्रोतों से जल इकट्ठा किया है। आप स्रोत आपके कौन-कौन से हो सकते हैं? हो सकता है आपके पास कुआं हो, आपके पास हैंडपंप हो, तालाब हो, नदी हो, जहाँ कुआं तो मैंने पहले बोल ही दिया है। तो इन चीज़ों को से आप जल ला सकते हैं, बहुत सारे सोर्स हैं जिनसे आप जल इकट्ठा कर सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो, और नल के पानी को भी टेस्ट कर लीजिए। तो हम ये आसुत जल के अलावा, आसुत जल तो आप एक चेक करेंगे ही करेंगे, उसके अलावा आप किसी एक स्रोत से, कम से कम एक स्रोत से लिया हुआ जल अवश्य टेस्ट करें। आप हमें आपसे उन जो टेस्ट आप करेंगे उसके रिजल्ट्स भी चाहिए, जिसे आप हमारी NCERT की वेबसाइट पे सबमिट करेंगे। वो हमें अभी रिजाउल जी बताएंगे। उससे पहले मैं ये बताऊंगी कि आप कम से कम चार टेस्ट करें और रिजल्ट कैसे सबमिट करेंगे ये आप जान लें। आप क्या करेंगे, जैसे मान लीजिए आपने, आपके स्कूल ने चार स्रोतों से जल इकट्ठा किया है, यानी मान लीजिए कुएं से जल इकट्ठा किया है आपने, नल से पानी जो आ रहा है वो लिया है आपने, आप नदी से जल लेकर आ रहे हैं, तीन चार स्रोत से लिया है, तो किसी कुएं से मान लीजिए बीस बच्चों ने जल लिया और उसका परीक्षण किया, तो बीस बच्चे का जो परिणाम आया उसमें आप उनका औसत निकाल लें, एवरेज निकाल लें और उसको हमें उस पर्टिकुलर सैंपल के लिए देंगे। इसी तरीके से आप उसको दूसरा टेस्ट भी, और एक सैंपल से तीनों टेस्ट करेंगे, यानी तीनों जो भी सैंपल आप ले रहे हैं उसके लिए तीनों टेस्ट, फोमिंग कैपेसिटी, दूसरी चीज आपकी पीएच वैल्यू, तीसरी चीज संपूर्ण क्षारकता, इन सब का आप हमें रिजल्ट देंगे। और जितने बच्चों ने किया है उन बच्चों का जो परिणाम आता है उसका एवरेज आपको यहाँ सबमिट करना होगा। और अब मैं रिजाउल जी से ये चाहूंगी कि वो थोड़ा सा बता दें कि रिजल्ट कैसे ऑनलाइन सबमिट करना है, कहाँ से फॉर्म मिलेगा और किस तरीके से वो उसको सबमिट कर सकते हैं स्कूल।
Uh, thank you Professor Alka for explaining in such a details ki how to fill up and do the activities. Uh, talking about how to fill in the uh, report and sending the data to NCERT, तो जो गाइडलाइन के बारे में भी एक्सप्लेन किया गया है वही गाइडलाइन अपेक्षित है कि एनसीईआरटी की वेबसाइट में भी आ जाएगा जल्द ही और स्कूलों के साथ उसको शेयर किया जाएगा। तो उस गाइडलाइंस में आपको एक वेब लिंक दिया जाएगा, एक यूआरएल एड्रेस दिया जाएगा, जिस जो आप कंप्यूटर आपकी ब्राउजर में जाके आप उसको टाइप करेंगे तो आप वहाँ पहुँच जाएँगे। जैसे आप गूगल में पहुँचते हैं, किसी भी वेबसाइट में पहुँचते हैं, तो आप उस एड्रेस को टाइप करके या कॉपी पेस्ट करके एंटर करते ही आप वहाँ पहुँच जाएँगे। अभी आप देख सकते हैं मेरे स्क्रीन में जो मैं जिस वेबसाइट की बात कर रहा हूँ, जो जो आपके गाइडलाइन में दिया गया यूआरएल वो टाइप करते ही आप यहाँ पहुँच गए। यहाँ पहुँचने के बाद जैसे डॉक्टर अलका ने ऑलरेडी कह दिया है कि आपके स्कूल में हर एक एक्टिविटी में जितने बच्चों ने पार्टिसिपेशन लिया है उन सब के रिजल्ट्स का एवरेज, एक एवरेज वैल्यू जो होगा, सपोज पीएच का एक बार बढ़ना है और आपको फॉर्मिंग कैपेसिटी का एक बार बढ़ना है और अल्कलिनिटी का एक बार बढ़ना है। तो इस फॉर्म में आते ही पहले मांगेगा कि ईमेल एड्रेस। आप देख सकते हैं अगर आपको विजिबल हो रहा हो तो आपसे पहले पूछता है कि आप एंटर your email address. तो आपके स्कूल का या जो व्यक्ति उस डेटा को अपलोड कर रहे हैं वो अपने ईमेल एड्रेस देंगे। तो मैं अभी आपको ये फिल इन फिल अप करता हुआ दिखाता जाता हूँ ये गूगल फॉर्म। तो जैसे मैंने अभी यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस डाला, ईमेल एड्रेस डालने के बाद इस फॉर्म में और कुछ नहीं, यहाँ पे यही दिखाया जा रहा है कि राष्ट्रीय अविष्कार सप्ताह 2018 कब से कब है। अब आप नीचे जाएँ और नेक्स्ट बटन में क्लिक करें। नेक्स्ट बटन में क्लिक करते ही आप इस डेटा सबमिशन फॉर्म के दूसरे पेज में आ गए हैं, जहाँ पे आपसे पहले पूछा जाता है कि about your school details. School details का मतलब है पहले आपको चुनना है कि आपके ये स्कूल किस स्टेट में पड़ता है या यूनियन टेरिटरी में पड़ता है। तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके पूरे लिस्ट आ जाएँगे। सपोज अगर आप हरियाणा से है, जिस भी स्टेट से है, आपने अपना स्टेट या यूनियन टेरिटरी को चुनना है। उसके बाद आपको अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम लिखना है। डिस्ट्रिक्ट के नाम लिखने के बाद आपको अपना ब्लॉक का नाम लिखना है कि किस ब्लॉक में आपका ये स्कूल पड़ता है। और इसके बाद आपको आपके स्कूल का नाम बताना है। You have to type the name of your school. इसके बाद आपको आपके स्कूल के यूडाइस कोड डालना है, जो इलेवन डिजिट का यूडाइस कोड होता है। हर स्कूल के पास, हर स्कूल के पास अपना एक यूडाइस कोड होता है जो न्यूमेरिक डेटा होता है। तो आपको वो इलेवन डिजिट स्कूल you DISE code जो है आपके स्कूल का वो डालना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अपने स्कूल के एड्रेस बताना है। स्कूल एड्रेस बताने के बाद आप अपने स्कूल के लोकेशन के पिन कोड बता सकते हैं। अब इसके बाद आपको बताना है कि आपका ये स्कूल का लोकेलिटी क्या है, मतलब क्या आपका ये स्कूल अर्बन एरिया में रिसाइड करता है, क्या वो सेमी अर्बन एरिया में है या वो रूरल एरिया में है। इसके बाद आपको यहाँ पे डेटा देना है कि नेम ऑफ स्कूल प्रिंसिपल और हेडमास्टर, आपके जो भी स्कूल के हेड हैं, प्रधान हैं, उनके नाम लिखना है। इसके बाद आपको ये डेटा देना है कि name and designation of the teachers involved in guiding the experiment. ये जो राष्ट्रीय अविष्कार सप्ताह मनाया जा रहा है या गया, उसमें कौन-कौन से शिक्षक इन्वॉल्व थे, उनके नाम और उनके डेजिग्नेशन देना है। इसके अगले कॉलम में आपको देना है कि आपके इस कार्यक्रम में सप्ताह मनाने में जो भी लेबोरेटरी के सहायक आपके साथ जुड़े थे उनके नाम और उनके वो सब देना है डिटेल्स। इसके बाद आपने नेक्स्ट क्लिक किया तो आपको डेटा सबमिशन फॉर्म के अगले पेज में पहुँच जाते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पहला एक्सपेरिमेंट जो है फोमिंग कैपेसिटी ऑफ वाटर। यहाँ पे जाने के बाद आपको बताना है, जैसे मैडम प्रोफेसर अलका जी ने बताया कि ये अपेक्षित है कि स्कूल से कि क्लास 9, 10, 11, 12 इन चारों क्लासेस के बच्चे इस एक्सपे-, इन एक्सपेरिमेंट्स के को करेंगे या इसको इसमें हिस्सा लेंगे। तो आप स्कूल को बताना है कि how many students from class 9 perform this experiment. ये जो फोमिंग कैपेसिटी ऑफ वाटर इसको करने में क्लास 9 के कितने बच्चे थे, सपोज मैं बताता हूँ 43। क्लास 10 के कितने थे, क्लास 12 के कितने थे और सॉरी क्लास 11 के कितने थे और क्लास 12 के कितने थे। इसको बताने के बाद आपको बताना है, जैसे ऑलरेडी बताया है कि एक तो आपको तीनों एक्सपेरिमेंट डिस्टिल्ड वाटर के साथ करना ही है, besides that you have to choose one और मोर सैंपल्स। यहाँ आपको दिया गया option to select how many samples have been used. One can select maximum up to 4। That means beside distilled water one can do each of the experiment with 4 other different samples. तो इस टेबल में आपको बताना है कि आपका सैंपल 1 जो है वो क्या था, वाटर फ्रॉम पॉन्ड लेक था, वाटर फ्रॉम रिवर, या बॉटल मिनरल वाटर है, या underground water like well, hand pump और जो भी अंडरग्राउंड वाटर है, या सप्लाई वाटर जो होता है, या आपने रेन वाटर को लिया है, या स्प्रिंग वाटर है, और या फिर कोई और स्रोत है जो यहाँ पे मेंशन नहीं है। सो, आपका सैंपल 1 आपको बताना है कि कहाँ से लिया आपने, सैंपल 2 आपको बताना है आपने कहाँ से लिया, सैंपल 3 आपने कहाँ से लिया और सैंपल 4 आपने कहाँ से लिया। अगर आपने 4 सैंपल लिया, अगर आपने 2 ही लिया तो 2 बताना है। अब आपको बताना है कि जो एक्सपेरिमेंट किया गया डिस्टिल वाटर के साथ उसके फोमिंग हाइट क्या है, तो आपको वो डेटा देना है, जो भी होगा इन सेंटीमीटर आपको बताना है। अब आपका जो सैंपल 1 है, जो भी स्रोत आपने लिया है पहले, चाहे जो भी आउट ऑफ द सैंपल्स ये जो बताया गया, अब आपको पहले सैंपल में जब पूरे स्कूल के एवरेज बताना है कि फोमिंग कैपेसिटी कितना निकला उस सैंपल में, उसी तरह सैंपल 2 में कितना निकला, सैंपल 3 में कितना निकला और सैंपल 4 में कितना निकला।
ये बताने के बाद आपको आगे बढ़ जाना है। अब जो एक्टिविटी दूसरा आ रहा है experiment two, testing the pH of water, जो मैडम ने अभी ऑलरेडी बताया है। इसमें भी उसी तरह आपको बताना है कि इस कार्यक्रम को करने में, इस एक्टिविटी एक्सपेरिमेंट को करने में पीएच को क्लास नाइन के कितने बच्चे थे और क्लास टेन के कितने बच्चे थे, क्लास इलेवन के कितने थे और क्लास ट्वेल्थ के कितने बच्चे ने ये पीएच ऑफ वाटर का एक्सपेरिमेंट को किया है। फिर अगेन आपको बताना है कि कितने वाटर सैंपल लिए गए थे और उनके सोर्स क्या-क्या है। Once you enter data for all the samples, then आपको बताना है कि पीएच ऑफ डिस्टिल्ड वाटर क्या है। फिर आपको बताना है कि पीएच ऑफ वाटर सैंपल वन क्या है, पीएच ऑफ वाटर सैंपल टू क्या है, और फिर, फिर अगर आपने मोर देन टू सैंपल लिया है तो आपको वो डेटा भी देना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट क्लिक करेंगे तो आप आगे बढ़ जाएँगे। और इसके बाद आपको यहाँ बताना है जो तीसरा एक्सपेरिमेंट जिसके बारे में चर्चा की गई है कि third experiment will be testing total alkalinity of water. So the same way you enter data for the previous two experiments, in this page also you are going to mention how many students of class nine from your school did take part in this experiment. So suppose you say that, uh, thirty-five, and for class ten let's say you say that, uh, any number, जो भी इन्होंने, जिन बच्चों ने भी क्लास नाइन के किए हैं, क्लास इलेवन के जितने बच्चों ने किया है, अगर मल्टीपल सेक्शन है तो वो सब बता के टोटल बताएँ कितने बच्चों ने पार्टिसिपेट किया है, क्लास ट्वेल्व के कितने बच्चों ने किया है। उसी तरह आपको फिर बताना है कि कितने सैंपल से लिया गया है, दो, तीन, एक, जितने भी सैंपल से आपने वाटर लिया है, जिस वाटर के ऊपर का अल्कलिनिटी आपने टेस्ट किया है। और फिर आपको उसी तरह आपको स्रोत बताना है कि कहाँ कहाँ से लिया गया है पानी, और फिर total alkalinity in mg per litre और पीपीएम ऑफ डिस्टिल्ड वाटर आपको डेटा बताना है। पहला आपको बताना है डिस्टिल्ड वाटर का जो भी रिजल्ट आएगा, फिर आपको वाटर सैंपल वन का बताना है, फिर वाटर सैंपल टू का बताना है, फिर वाटर सैंपल जितने भी सैंपल अगर आपने और ज्यादा लिया है तो वो सब बताना है। ये तीनों टेस्ट एक्सपेरिमेंट के आपने डेटा इस तरीके से अपलोड करने के बाद आपको अगले पेज में जाना है और वहां पे समरी पेज है, यहाँ पे share the experience of राष्ट्रीय अविष्कार सप्ताह 2018 इन your school. ये जो राष्ट्रीय अविष्कार सप्ताह आपके स्कूल ने मनाया, इसका अनुभव कैसा रहा, क्या-क्या सीखा, नहीं सीखा, कैसे हुआ, आप अपने एक्सपीरियंस अपने पूरे जो हफ्ता सप्ताह का वो आप बता सकते हैं, यहाँ पे शेयर कर सकते हैं। You can type, you can in the text जो भी आपका रहा। The next last and but not the least, ये जो लास्ट ऑप्शन है ये है कि फोटोग्राफ्स ऑफ राष्ट्रीय आविष्कार अभियान और सप्ताह 2018 इन योर स्कूल। ये सप्ताह सेलिब्रेट करते समय अगर कुछ फोटोग्राफ्स खींचे गए हैं स्कूल द्वारा तो वो फोटोग्राफ्स आप यहाँ पे ऐड फाइल में क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपने फिर आप आपके कंप्यूटर से जहाँ भी आपने स्टोर किया है उन फोटोग्राफ्स को पहले कंप्यूटर में लाएं और फिर कैमरा से या मोबाइल से खींचने के बाद और फिर वहाँ से आप उनको सिलेक्ट करके आप मैक्सिमम 10 फोटोग्राफ तक आप शेयर कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपने जब अपना फोटोग्राफ अपलोड कर देंगे और आप अपने एक्सपीरियंस शेयर कर देंगे, this is the last page, आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रोग्रेस पेज 6 ऑफ 6। इसके बाद आप सबमिट बटन में क्लिक करेंगे तो आपका ये डेटा सबमिशन हो गया। ये आपको कंफर्म तब मिलेगा, आप निश्चित तब हो जाएं जब आपको ये मैसेज मिल जाए कि your response has been recorded. इसका मतलब ये हुआ कि आपने राष्ट्रीय अविष्कार सप्ताह 2018 को जो तीनों एक्सपेरिमेंट है उसके डेटा आप अपने स्कूल के किए गए एक्सपेरिमेंट्स का डेटा आपने सक्सेसफुली इस गूगल फॉर्म के द्वारा अपलोड कर दिया।
हाँ, मैं आपसे एक चीज़ और चाहूँगी Rejaul जी, आपने कुछ स्टार लगा रखे हैं इसमें, ज़रा उनका मतलब भी समझा दीजिए।
हाँ, कुछ क्वेश्चन में जो स्टार है मतलब है कि उनका मैंडेटरी है, अनिवार्य है, उन स्टार्ड क्वेश्चंस को आंसर करना अनिवार्य है। उनके बिना आप जब भी अगर नेक्स्ट बटन क्लिक करेंगे उनको ब्लैंक छोड़ के तो आपको गूगल फॉर्म आगे बढ़ने नहीं देगा, आप सबमिट नहीं कर पाएंगे।
मेरे ख्याल से इसमें एक और कंडीशन है कि स्कूल के पास अपनी जीमेल आईडी होनी चाहिए।
जी, इस एक्सपेरिमेंट डेटा सबमिशन के लिए बेहतर है कि अगर सब स्कूल के पास अगर नहीं भी है तो एक गूगल आईडी बना ले। हाँ, तो अब मैं धन्यवाद करूंगा मेरे दोनों साथियों को और दर्शकों को भी, और उम्मीद करूंगा कि राष्ट्रीय अविष्कार सप्ताह जैसे जो तय चुने गए डेट पर करेंगे और सक्सेसफुली और ये डेटा सक्सेसफुली अपलोड करेंगे। धन्यवाद।